आप सबको मेरा नमस्ते ये सेशन में हम लोग आपको दूटूटॉल दिखाने वाले हैं एक तो है मैन्यूल एक्सप्रेशन मतलब कैसे हाथ से मा को दूद निकाल सकती है और कौन से कौन से टाइम पे वो हम लोग बताते हैं मा को अपना खुद का दूद निकालना तो वो भी दिया हुआ है टूटॉल में और पूरा उसका टिक्नीक है प्रेस कंप्रेस रिलीस मतलब क्या करना है कि मा को हम लोग ने दिखा है टूटॉल में की दो अंगली दूर रखे जो निपल से दो अंगली दूर रखे महां पे यूनो मा की दो अंगलिया होनी चाहिए और उसको पीछे की तरफ दबाना है तो चाहते हैं उसके पीछे की त कि नर्स्स को जबी पताने होता है रहा है वो अपने या निपल दबाते है या तो बहुत दूर से दबाते तो दूद नहीं आता है तो माप लगता है कि मुझे दूद nई है तो यह पूरा टिक्नीक आपको शिखना है कि कहा पे उंगलिया होनी चाहिए कैसे पहले प्रेस करना छाती के अंदर के और, थीक है, फिर compress करना है और फिर release करना है, ठीक है, तो आपको हम लोगे ने टुटॉल में दिखाया है, सेकंड जो टूटारल है वो है कि एक बार दूद निकाला तो उसको कैसे स्टोर करना है ठीक है उसको कैसे उसका संग रख करना है वो भी हम लोग ने दिखाया हुआ है तो आप देखे कि कितना गंटा वो दूद बाहर रह सकता है कितना गंटा वो दूद फ्रीज में रह सकता ह है तो बहुत मनलब 때 lui teaching में हम लोगों Spike हो आज है कि कैसे वो store करना है ठीक है एक बाar store किया तो फिर उसको कैसे defrost करना है कैसे उसको Diamond Ele Administration पर लाना है वो भी हम लोगों के लिए सिखाय हुआ है तो यह आप tutorial देखें और यह information आपको pass on करनी है हाथ से दूद निकाले जाने के इस पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम सीखेंगे हाथ से दूद निकालने के फाइदे हाथ से दूद किस तरह निकाला जाए और कितनी बार निकाला जाए हाथ से दूद निकालने के फाइदे हैं कड़क स्तनों को आराम मिलना निकाले गए दूद से जखमी निपल और उसके आसपास की सुखी त्वचा का इलाज कर पाना स्तन पान के दौरान जखमी निपल में दर्ध हो तो शिशू को ये वाला दूद दे पाना मा के दूद की मात्रा बढ़ाना या फिर बनते हुए दूद की मात्रा बनाए रखना ये दूद शिशू के लिए रखा जा सकता है जब मा आसपास ना हो या काम पर गई हो ये तरीका निपल के आसपास के काले भाग को नरम करके शिशु को स्तन से सही तरह से जुणने में मदद भी करता है। इस तरीके से ये भी जांचा जा सकता है कि शिशु ने एक स्तन को पूरा खाली किया है या नहीं। और गाई के दूद के बजाए इस दूद से शिशू का पूरक खाना भी बनाया जा सकता है इस से समय से पहले पैदा हुए शिशूँ को दूद दिया जा सकता है और बिमार शिशूँ को भी, कमजोर मासपेशी वाले शिशूँ को भी और उनको भी जिने जुड़ी हुई जीब हो या कटे हूंट हो और उन शिशुओं को भी जिने स्तन से जुड़ने में तकलीफ हो अब हम सीखेंगे कि हाथ से दूद कैसे निकाले सबसे आम तरीका जो सुझाया जाता है वो है मा अपने हाथ से खुद दूद निकाले क्योंकि इस तरीके से निपल के आसपास के भाग को कम तकलीफ होती है और इस तरीके में किसी उपकरन की जरूरत नहीं होती जिस वज़े से मा कहीं भी कभी भी दूद निकाल सकती है हाथ से दूद निकालना एक ऐसी कला है जो बार-बार करने से बहतर होती है जब स्टन नरम हो तब हाथ से दूद निकालना आसान होता है इसलिए हर मा को ये कला प्रसव के पहले या दूसरे दिन सीख लेनी चाहिए हाथ से दूद निकालने से पहले मा को दूद इकठा करने के लिए स्टील या कांच का बरतन तयार करना चाहिए वो एक कप, गिलास, जग या बड़े मुवाला बरतन इस्तिमाल कर सकती है उसे पहले बरतन को साबुन और पानी से धूना चाहिए उसके बाद बरतन को उबलते पानी में या फिर उबलते पानी को बरतन में डालकर कुछ देर तक छोड़ना चाहिए फिर बरतन को हवा लगा कर या साफ कपड़े से पौँच कर सुखाना चाहिए बरतन को कभी भी मेले कपड़े से नहीं सुखाना चाहिए बरतन को सुखाने के बाद अगला काम है स्तन से दूद निकालना दूद के बहने के लिए मा को शांत मन से शिशु के बारे में सोचना चाहिए मा ये सब भी कर सकती है, जैसे अकेले शांत बैठना या फिर खास सहेली के साथ बैठना कुछ माएं अपनी सहेलियों को हाथ से दूद निकालता देख, खुद भी आसानी से निकाल पाती है मा शिशु को अपने नंगे शरीर के करीब रखने के लिए गोधी में बिठा सकती है या फिर वो शिशु को देख सकती है या उसकी आवाज सुन सकती है कभी सिर्फ शिशु की तस्वीर देख कर या उसके कपड़े सून कर भी मदद हो जाती है वो कुछ हलका गरम पी सकती है पर चाय, कौफी, शराब या उत्तेजक चीजे नहीं दूद के बहने के लिए वो अपने स्टन को हलका गरम कर सकती है जिसके लिए गरम पानी से निचोड़ा हुआ कपड़ा स्टन पर रख सकती है या गरम पानी से नहा सकती है अपने निपल और उसके आसपास के काले भाग को उत्तेजित करने के लिए वो उन्हें हलके से खींच सकती है या उंगलियों से घुमा भी सकती है अपने स्तनों को गोलाकार तरीके से घुमा कर उनकी मालिश कर सकती है मा किसी से अपनी पीठ भी दबवा सकती है पीट दबवाने के लिए मा को बैट कर आगे की तरफ जुकना चाहिए बाहों को मेज पर रख कर उस पर सर रखना चाहिए उसके स्तन नंगे लटकने चाहिए मालिश वाली को रीड की हड़ी के दोनों तरफ उपर से नीचे तक दबाना चाहिए मुठी बंध होनी चाहिए और अंगूठे बाहर की तरफ होने चाहिए अपने अंगूठे को अच्छे से दबा कर गोलाकार तरीके से घुमाना चाहिए उसे रीड की हड़ी के दोनों तरफ एक ही बारी में दबाना चाहिए गर्दन से कंधू तक ऐसा उसे 2-3 मिनट तक करना चाहिए इन सब तरीकों से दूद के निकलने में मदद होती है और दूद जब इस तरह निकलता है तो उसे ओक्जिटोजन रिफ्लेक्स या लेट डाउन रिफ्लेक्स कहते हैं ओक्जिटोजन रिफ्लेक्स के शुरू होने पर मा को अपने हाथ अच्छे से धोकर सुखाने चाहिए फिर उसे आराम से बैट कर हलके से आगे जुकना चाहिए उसे तयार किया बरतन स्तन के पास पकड़ना चाहिए अब उसे एक तरफ से अपना अंगूठा और उंगलियां स्तन पर आधे चांद के आकार में पकड़नी चाहिए वो किसी भी हाथ से कोई भी स्तन पकड़ सकती है और जब एक हाथ ठक जाए तो दूसरे से स्तन को पकड़ सकती है स्तन पकड़ते हुए उसका अंगूठा स्तन के उपरी भाग पर होना चाहिए और उंगलियां अंगूठे के उल्टी तरफ यानि स्तन के नीचे उसका अंगूठा निपल और उंगलियां हमेशा एक सीध में होने चाहिए निपल अंगूठे और उसकी बगल वाली उंगली के बीच में होना चाहिए निपल और अंगूठा और निपल और उंगलियों के बीच में दो उंगलियों का फरक होना चाहिए उंगलियां निपल के जादा करीब हूँ तो दूद जादा देर तक नहीं बहेगा मा का दूद जादा निकलेगा जब निपल के आसपास के काले भाग की नीचे की दूद की नलियों को वह दबाएगी इस चित्र में मा ने अपना दाया स्थन दाय हाथ से सही तरह से पकड़ा है अब स्थन को लगातार हलका दबाव देते हुए सीने की तरफ अंदर को दबाएग फिर हाथ को हिलाए बिना अंगूठे और उंगलियों से स्थन को हलके से दबाएग और स्थन पर से दबाव हटा दे मा को ये तीनों तरीके दोहराने चाहिए दबा कर पीछे खीचना, हलके से दबाना, फिर छोड़ना सबसे जरूरी है पहला तरीका दबा कर पीछे सीने तक ले जाना सिरफ निपल की तरफ दबाने से बहुत कम दूद मिलेगा पर जब स्थन को पीछे को दबा कर खीचा जाता है तब गहरी नलियों से दूद निकलता है स्थन को जादा पीछे ना खीचे क्योंकि इससे दूद की नलिया बंद हो जाएंगी जब मा हाथ से दूद निकालना शुरू करती है तो पहले पहले कुछ बूंदे ही निकलती है जैसे ही लेट डाउन रिफ्लेक्स शुरू होता है तो दूद टपकने लगता है पहली कोशिशों में दूद टपकना या कम निकलना आम बात है कुछ वक्त के बाद दूद की धारा बहती है क्योंकि स्तनपान में हाथ से दूद निकालना एक कला है जो की बार-बार करने से बहतर होती है जनम के बाद का पहला दूद कॉलिस्ट्रम कुछ बूंदों में ही आता है पर नवजाच शिशु के लिए काफी होता है इस गहरे पीले दूद में शिशु की सुरक्षा के लिए बहुत जरूरी गुन होते हैं मा को वो तीनों तरीके बार-बार करने चाहिए जब तक दूद का बहाव कम होकर धीरे-धीरे टपकने लगे फिर उसे उंगलियां स्तन के अलग-अलग भाग पर रखकर दूद निकालना चाहिए स्तन के भरे भाग को महसूस करके उसे उस जगा का दूद निकालना चाहिए उसे हाथ से कम से कम तीन से पांच मिनट तक दूद निकालना चाहिए जब तक बहाव कम न हो जाए फिर दूसरे स्तन से भी दूद इसी तरह हर जगा से निकालना चाहिए और फिर एक और बार दोनों स्तनों से दूद निकालना चाहिए दोनों स्तनों में से अच्छे से दूद निकालने के लिए तकरीबन 20-30 मिनट लगते हैं पहले कुछ दिनों में जादा वक्त लगता है क्योंकि उन दिनों में बहुत कम दूद बनता है ये जरूरी है कि कम वक्त में हाथ से दूद ना निकाला जाए याद रखें हाथ से दूद निकालने से दर्द नहीं होता अगर दर्ध होता है तो इसका मतलब तरीका गलत है स्तन के उतक कोमल होते हैं निपल और स्तन की त्वचा को उंगलियों से ना रगणे ना खीचे क्योंकि इस से स्तन पर जखम हो सकते है निपल के आसपास के काले भाग को भी ना कसे और ना ही खीचे ना ही निपल को दबाएं या खीचें क्योंकि निपल को दबाने या खीचने से ज़ादा दूद नहीं निकलेगा ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे शिशु का सिरफ निपल को चूसना हाद से दूद निकालने के बाद मा को बर्तन एक साफ कपड़े या धकन से बंद करना चाहिए फिर उसे वह दूद बाद के इस्तिमाल के लिए संभाल कर रखना चाहिए स्तन के दूद को संभालना और इस दूद को बाद में शिशु को पिलाना ये दोनों एक अन्य टुटोरियल में बताए गए हैं अब हम बात करेंगे मा को कितनी बार हाथ से दूद निकालना चाहिए दूद को शुरू करने के लिए या बनते हुए दूद की मात्रा बनाए रखने के लिए या फिर कम वजन या बिमार नवजाच शिशू के लिए मा को प्रसव के तुरंत बाद हाथ से दूद निकालना चाहिए शुरूआत में उस से कॉलेस्रूम की कुछ बूंदे ही निकल पाएंगी इस से स्तन का दूद बनना शुरू हो जाएगा ये बिल्कुल वैसा होगा जैसे प्रसव के बाद शिशू स्तन चूसता है मा को जितना हो सके हाथ से दूद निकालना चाहिए और जितनी बार उसका शिशू पी सके ये हर दो से तीन घंटे में करना चाहिए रात को भी बार-बार दूद निकालने के बीच का समय अगर जादा हो तो मा जादा दूद नहीं बना पाएगी अगर कुछ हफ्तों बाद दूद कम बन रहा हो तो मा को दूद जादा बनाने के लिए हर एक से दो घंटों में शिशु को दूद पिला कर हाथ से दूद निकालना चाहिए अगर लगे कि शिशु तीन घंटे सोएगा तो मा को दो स्तन पान के बीच में हाथ से दूद निकालना चाहिए पर अगर स्तन कड़क हो रहे हो या काम के दोरान उनमें से दूद खुद निकल रहा हो तो मा को जितना हो सके हाथ से उतना ही दूद निकालना चाहिए अगर निपल की तवचा को तंदुरुस रखना हो तो मा को हाथ से एक बून निकाल कर निपल पर मलना चाहिए ऐसा उसे नहाने के बाद और स्तनपन कराने के बाद करना चाहिए अगर कामकाजी मा को शिशु के लिए दूद रख कर जाना हो तो उसे काम पर दूद निकालना चाहिए ताकि दूद बनता रहे और काम पर जाने से पहले उसे दूद निकाल कर शिशु के लिए उसकी ध्यान रखने वाली को देना चाहिए अगर मा के पास फ्रिज है तो वो ये सब करने के लिए कुछ हफते पहले ही तयारी कर सकती है वो थोड़ा जादा दूद हाथ से निकाल कर आगे के इस्तमाल के लिए संभाल कर रख सकती है वो शिशु को स्तन पान कराने के बाद भी हाथ से दूद निकाल सकती है हर बर पिलाने के लिए मा को कुछ 60-90 मिलिलीटर दूद छोड़ना चाहिए अगर मा पास में ना हो तो जादा दूद शिशु को दे सकते हैं उसकी जरूरत के हिसाब से याद रखें जितनी बार हाथ से दूद निकालेंगे उतना दूद आसानी से निकलेगा और जल्दी भी और मा भी जादा दूद बना पाएगी अब ये टूटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद हाथ से निकाले हुए स्तन के दूद को संभालने के spoken टूटोरियल में आपका स्वागत है इस टूटोरियल में हम सिखेंगे की निकाले हुए स्तन के दूद को बात के इस्तिमाल के लिए कैसे संभाला जाए चलिए शुरू करते हैं स्तन के दूद को हाथ से निकाला जाए तो ये शिशु और मा दोनों के लिए बहुत फाइदेमंद होता है हाथ से दूद निकालने का तरीका इसी श्रिंकला के अन्य टुटॉरियल में बताया गया है इस दूद को ध्यान से संभालना और रखना चाहिए ऐसा करने से उसके सभी अच्छे गुन बने रहेंगे स्तन के दूद को संभालने से पहले मा को अपने हाथ अच्छे से धूर कर सुखाने चाहिए और दूद को जमा करके रखने से पहले मा को स्टील या कांच के बड़े मुवाले ऐसे डिब्बे लेने चाहिए जो बंध हो पाएं हालांकि स्टील के डिब्बे ही सुझाय जाते हैं पर इस टूटॉरियल में हम कांच के डिब्बे इस्तिमाल करेंगे ताकि डिब्बे के अंदर का दूद आपको साफ दिखाई दे मा को ये डिब्बे साबून और पानी से अच्छे से धोने चाहिए और फिर इन डिब्बों को उबलते पानी में दस मिनट तक रखना चाहिए इसके बाद या तो डिब्बों को हवा लगा कर सुखाएं या तो एक साफ सुथरे कपड़े से पोंच कर सुखाएं डिब्बों को कभी भी रसोई के मेले कपड़े से ना पोंचें दुले हुए डिब्बों को सुखाने के बाद उन में हाथ से निकाला हुआ दूद डालना चाहिए मा को सिरफ एक बार पिलाने के लिए या फिर तक्रीबन 60-90 मिलिलिटर दूद ही डिब्बों में डालना चाहिए अगर माने दूद को बरफ की तरह जमाना हो तो डिब्बे में दूद डालकर उसके उपर से एक इंच की जगा छोड़नी चाहिए क्योंकि बरफ की तरह जमने पर दूद फूल जाता है मा को हर डिब्बे पर हाध से निकाले हुए दूद की तारीख और वक्त लिखनी चाहिए फिर इन दूद से भरे डिब्बों को सबसे ठंडी जगा पर रखना चाहिए अगर उसके पास फ्रिज है तो डूद को उसमें संभालकर रखना चाहिए उसे डिब्बों को फ्रिज के सबसे निचले खाने के पीछे वाले हिस्से में रखना चाहिए। ये फ्रिज की सबसे ठंडी जगा होती है। इस दूद को फ्रिज के दर्वाजे में कभी नहीं रखना चाहिए। जितना कम तापमान होगा दूद उतना ही लंबी देर तक अच जितना जादा फ्रिज को खोला जाएगा, उतना ही उसके अंदर का तापमान बढ़ेगा। छे घंटों तक एक सुरक्षित, ठंडी और अंधेरी जगा रख सकती है। और कमरा अगर गरम हो, तो दूद के डिब्बों को ठंडे पानी से भरे मटके के पास रखे या फिर ठंडे पानी से भरे बरतन में रखे। मा के ताजे दूद में इनफेक्शन से लड़ने वाले अच्छे किटानू होते हैं। इसलिए ये गाई के दूद के मुकाबले जादा लंबी देर तक बिना खराब हुए रहता है। कम से कम 6 घंटों तक किटानू ताजे दूद में नहीं पैदा होतें। चाहे गरमी हो या दूद फ्रिज के बाहर हो। स्तन के दूद को फ्रिज के बाहर संभालने का एक और तरीका है। उसे ठंडे बैग में या एक बकसे में रखना जिसमें बरफ के पैकेट हों जो कि हर 24 घंटों में बदलने चाहिए। दूद को इस तरह रखें कि वो बरफ से दूर रहे नहीं तो वो जम जाएगा। इसी ठंडे बरफ के बैग में दूद लेकर सफर भी कर सकते हैं। अगर मा को दूद साथ दिनों से जादा तक संभालना हो तो हाथ से दूद निकालने के बाद जल्दी से दूद बरफ बनने रखना चाहिए। वो दूद जो बरफ की तरह फ्रिज के बरफीले भाग में रख कर जमाया हो दो हफ़तों तक अच्छा रहता है। अगर फ्रिज का बरफीला भाग अलग हो तो उसमें बरफ की तरह जमाया हुआ दूद तीन से छे महीनी तक अच्छा रहता है। अगर बरफ की तरह जमाय हुए दूद को रात भर फ्रिज के सब से निचले खाने में रख कर पिगलाया हो तो उस दूद को 24 घंटों के अंदर इस्तिमाल कर लेना चाहिए। और अगर फ्रिज के बाहर रख कर पिघलाया हो तो दो घंटों के अंदर इस्तिमाल कर लेना चाहिए। इसी श्रिंकला के अन्य टुटॉरियल में बताया गया है कि संभाल कर रखे हुए मा के दूद को शिशु को देने के लिए क्या क्या करें और हाथ से निकाले हुए को संभाल कर रखने का यह स्पोकन टुटॉरियल यहीं समाप्त होता है आयाइटी पॉंबे से मैं बैला टोनी आपसे विदा लेती हूं हम से जुडने के लिए धन्यवाद यह जो सेशन है उसमें हम लोगों ने सिखा है कि एक बार माने अपना दूद निकाला तो कैसे बच को यूलाब होने के छांसेज बहुत जयादा है यह तो आप पलडा यूज कर सकते है या तो आप चम्यच यूजर करते है तो चोटा सा है वह भी यूजर कर सकते हैं अब को धिगान में रखना है कि महत्त शार्प ना हो अर और दूसरा एक महातोपणिकिन का पॉैंट है जो आपको आपको नीचे के होट पर नहीं रखना है तो उसको मन जो चोका होट काने हिर जाए जाधा है तो आपको और लुदा हो और इसे लीठा यही रखना है दूद पिलाएंगे तो उसके चोकिंग के चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे ठीक है तो यह आपको ध्यान में रखना है और आप प्रैक्टिस कीजिए जहां पे भी आप है वहां पे प्रैक्टिस कीजिए तो आपको पता चलेगा कि बचे को कैसे मा का दूद अगर मान निकाला हुआ तो कैसे दूद पिलाना है पचे को ठीक है और बोटल डेफिनिटली समाल नहीं करना है ठीक है धन्यवाद हाथ से निकाले गए स्तन के दूद को शिशू को पिलाने के स्पोकन टूटोरियल में आपका स्वागत है इस टूटोरियल में हम सीखेंगे संभाले गए दूद को शिशू को पिलाने के लिए किस तरह तयार करें फिर उस दूद को किस तरह पिलाएं चलिए शुरू करते हैं हाथ से निकाले गए स्तन के दूद से मा और शिशु दोनों को बहुत फाइदा होता है हाथ से दूद निकालना और उसे संभालना अन्य टुटोरियल में बताया गया है अब हम सीखेंगे संभाला हुआ दूद शिशु को पिलाने के लिए किस तरह तयार करें दूद को संभालने से पहले शिशु के ध्यान रखने वाले को अपने हाथ साबुन और पानी से धोग कर सुखाने चाहिए याद रखें संभाले हुए दूद में सबसे पुराना दूद पहले इस्तमाल करें बरफ की तरह जमाया हुआ दूद इस्तिमाल करना हो तो पहले उसे रात भर फ्रिज के सब से निचले खाने में रख कर पिघलाएं और फिर इस दूद को अगले 24 गंटों में इस्तिमाल करें पर अगर बरफ की तरह जमाया हुआ दूद जल्दी चाहिए हो तो उसे फ्रिज के बाहर एक ठंडे पानी के बरतन में रखकर पिखलाएं फिर उसे कोसे पानी के बरतन में रखकर पिखलाएं कोसे पानी में पिगलाते हुए दूद के डिब्बे को बीच-बीच में हलके से हिलाएं पर लगातार जोर-जोर की नहीं इस्तिमाल करने से पहले डिब्बे को बाहर से पौँच ले इस पिगलाये हुए दूद को दो घंटों में इस्तिमाल करें और बचा हुआ बाकी का दूद फैंक दें पिगलाया हुआ दूद ताजे दूद के मुकाबले स्वाद और सुंगने में अलग होता है पर अगर शिशु उस दूद को पी ले तो इसका मतलब दूद ठीक है अगर दूद सुंगने में खटा हो तो शिशु को ना दें याद रखें संभाल के रखे हुए दूद की मलाई उपर जमती है ये आम बात है मलाई को दूद में वापस मिलाने के लिए इस्तिमाल से पहले दूद को हलके से हिलाएं शिशु को पिलाने से पहले दूद को हलका गरम करना हो तो उस दिब्बे को हलके गरम पानी के बरतन में 20-30 मिनट तक रखें दूद की गरमाईश जांचने के लिए उसकी बूंदें अपने अंदर की कलाई पर डालें अगर दूद हलका गरम है तो पिलाने लायक है गरम पानी में दूद को गरम ना करें कोशिश करें कि संभाले हुए दूद को फ्रिज से सीधा शिशु को पिलाएं इस से दूद के जादा गरम होने या कलाई के जलने से बचेंगे स्तन के दूद को सीधा चूले पर या माइक्रोवेव में गरम ना करें सीधी आंच से दूद में इन्फेक्शन से लड़ने वाले अच्छे किटानू मर जाएंगे जब भी स्थन का दूद तयार हो शिशु को पिलाएं दूद पिलाने के लिए ये इस्तिमाल करें पलड़ाई, छोटा कप, चम्मज या फिर निफ्टी कप इन में से चम्मज या फिर कप से शिशु को पिलाना सबसे ज़ादा सुझाया जाता है पहले ध्यान रखने वाले को चुने हुए बर्तन को साबुन और पानी से धोकर हवा लगा कर सुखाना चाहिए या फिर साफ सुत्रे कपड़े से सुखाना चाहिए फिर खुद के हाथ अच्छे से धोकर सुखाने चाहिए स्तन के दूद को बर्तन में या तो आधा या फिर दो तिहाई भरें फिर शिशु को अपनी गोदी में तक्रीबन सीधा बिठाएं अपने हाथ से शिशु के सर और गर्दन को सहारा दें अगर पलड़ई से दूद पिलाना हो तो उसकी नोग की स्थिती शिशु के मुँके अंदर कोने में होनी चाहिए पलड़ई को हलके से शिशु ने दोनों होटों के बीच में पकड़ा होना चाहिए और खास कर पलड़ई की नोग शिशु के उपरी होट को हलके से छुनी चाहिए ऐसी स्थिती में दूद पलड़ई की नोग के किनारे में होना चाहिए जब शिशु दूद निगलेगा पिलाने वाले को पलड़ई हलके से जुकाना होगा ताकि दूद नोक के कोने तक आए अगर शिशु को कप से दूद देना हो तो कप को हलके से शिशु के होटों के बीच रखे कप का किनारा हलके से शिशु के उपरी होट को छूना चाहिए धीरे से कप को जुकाएं ताकि दूद कप के किनारे तक पहुंचे इससे शिशु कप के किनारे से दूद पी पाएगा और अगर शिशु को दूद चम्मच से देना हो तो चम्मच को शिशु के होटों के बीच में रखें चम्मच का किनारा उसके उपरी होट को छूना चाहिए फिर चम्मच को हलके से जुकाएं ताकि दूद किनारे तक पहुंचे जनम के कुछ दिनों तक चम्मच से दूद पिलाना फाइदेमंध होता है क्योंकि इन दिनों शिशु को कम दूद की जरूरत होती है अगर शिशु को निफ्टी कप से दूद पिलाना हो तो कप का भाग जिसमें दूद इकटा होता है उसे ऐसे पकड़ें कि वो शिशु के मुँखे अंदर हलके से हो जब शिशु दूद पियेगा तो कप को थोड़ा जुकाएं इससे कप के आगे के भाग में दूद फिर से भर जाएगा शिशु को दूद पिलाते हुए कभी भी उसके मुँ में दूद ना उड़े ले इससे उसका दम घुट सकता है बलकी दूद हमेशा कप या चम्मच के किनारे तक लाकर पिलाएं पिलाते हुए ध्यान दे कि वो जगा हुआ और सतर्ख हो और उसके पीने का मन हो ज़रूरत पड़े तो शिशु को कपड़े में लपेट कर पिलाएं ताकि वो अपने हातों से दूद न गिरा दे आप जल्दी ना करें उसे खुद के हिसाब से पीने दें ध्यान से उसके पेट भरने के संकेतों को देखें जैसे हात उपर उठाना, सो जाना या मुँ बंद रखना याद से उसके निचले होट पर जोर ना डाले कप या चमच का किनारा उसके उपरी होट को छूना चाहिए कप, पलड़ई या चमच को उसके मुँ के अंदर तक ना डालें कभी भी शिशु को लिटा कर ना पिलाएं और दूद की बोतल का इस्तिमाल ना करें दूद पिलाने के बाद कप, पलड़ई या चमच को अच्छे से साबुन और पानी से धो लें और फिर हवा लगा कर सुखाएं हो सकता है पहले पहले जब नया इनसान ये वाला दूद पिलाएगा तो शिशु पीना नहीं चाहेगा पर किसी और के देने पर आराम से पी लेगा अगर शिशु इस दूद को ना पिये तो चिंता ना करें जब मा घर आएगी तो शिशु स्तन पन कर लेगा लंबी देर तक या फिर कई बार स्तन के दूद को ध्यान से रखने के लिए जरूरी है धुले हुए हाथ, डिब्बे और बर्तन जैसे ही इस दूद की जरूरत शिशु को पड़े उसे पिलाएं और इस दूद को हमेशा ध्यान से संभाल कर रखें हाथ से निकाले गए स्तन के दूद को शिशु को पिलाने का ये स्पोकन टूटोरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं, Bella Tony, आपसे विदा लेती हूँ हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद से लिए झाल यहीं सरा द Adventure जैंने के मैं, लेजिए से जुड़ने के date भी मैं, क्यक mucho शिए रखें वे भी मैं के मैं, ये इस से साथे, रधाने को चाने isे ट टो करें मैं के जूआ यहूआ दूए orक्षा